हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Youtube चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम दोस्तों बात करने वाले हैं paynearby के और रैली पे और सभी aeps कंपनी के बारे में, क्योंकि यहाँ पे सभी aeps कंपनी में यूज होने वाले जो fingerprint device है उनको बैन कर दिया गया है, यानी बंद होने वाला है। तो इसमें जो डिवाइस है L0 उनको पूरी तरीके से बंद कर दिया जाएगा। तो इसमें दोस्तों काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन है कि ये जो डिवाइस है ये कब से बंद होगा। कोई 30 मार्च बोल रहा है, कोई 30 अप्रैल बोल रहा है, कोई मई बोल रहा है, जून बोल रहा है, लेकिन इसका परफेक्ट डेट क्या है, जिस तारीख से पूरी तरीके से ये बंद होगा, मैं आपको वही इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और साथ में अपने ग्रुप में भी इसको शेयर करें। तो दोस्तों यहाँ पे हाल ही में npci के द्वारा अपडेट आया है, साथ में UIDAI की तरफ से भी नोटिफिकेशन जारी करके बताया गया है कि आपका जो पहले का डिवाइस है L0 fingerprint device है उसको पूरी तरीके से बंद कर दिया जाएगा और उसके बाद आपको सिर्फ L1 का जो डिवाइस आएगा fingerprint device उसी को आप यूज कर पाएंगे और बाकी सारे जो डिवाइस है वो आपका बंद हो जाएगा पूरी तरीके से आधार ऑथेंटिकेशन के लिए। तो यहाँ पे दोस्तों अब यहाँ पे काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन है कि जो ये डिवाइस है ये कब से बंद होगा। तो चलिए मैंने जैसे कि पिछले वीडियो में बताया था, इस वीडियो में भी बता देता हूँ, आपको नोटिफिकेशन ही दिखा देता हूँ। जो कि यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे ये ministry of electronics information technology और साथ में आपका UIDAI की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसमें आपको यहाँ पे बताया गया है कि जो भी आपका L0 device है वो अभी चल रहा है, फ़िलहाल अच्छी तरीके से चलेगा, लेकिन धीरे-धीरे जो L0 device है उसको बंद कर दिया जाएगा। और साथ में ये जो कि है पूरी तरीके से आपका 30/6/2024 यहाँ पे देख सकते हैं, आप डेट भी यहाँ पे देख सकते हैं, 30/6/2024 को पूरी तरीके से यहाँ पे बंद कर दिया जाएगा और उसके बाद आप सिर्फ L1 RD service वाले डिवाइस को ही यूज कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप डेट देख सकते हैं कि आपका जो ये डिवाइस है यहाँ पे लिखा गया है, यहाँ से यहाँ तक आप पढ़ सकते हैं। It has been decide that use of all existing fingerprint L0 RD will be discontinued by 30/6/2024। तो यहाँ पे लिखा गया कि जो भी आ, आ, पहले का L0 वाले डिवाइस है उसका जो RD है वो सभी 30/6/2024 तक पूरी तरीके से बंद कर दिया जाएगा और उसके बाद सिर्फ और सिर्फ आप L0 वाले RD service वाले डिवाइस को ही यूज कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप डेट देख सकते हैं, तो इसमें आपको कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। यहाँ पे आपको डेट लिखा गया है। ये जो आप पीडीएफ देख सकते हैं, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो इसमें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि तीस छः दो हज़ार चौबीस से ये पूरी तरीके से बंद हो जाएगा। तो आपके पास अभी टाइम है, अगर आप ये वीडियो अप्रैल मई में देखते हैं तो आपको यहाँ पे तीस छः दो हज़ार चौबीस से पहले अगर आपके पास L0 device है तो उसको चेंज कर लेना है और आपको नया डिवाइस बाय कर लेना है जो कि L1 device होगा। आप यहाँ पे जैसे आपको मैं मंत्रा का दिखा देता हूँ, ये मंत्रा का mfs110 है और ये L1 device है, यहाँ पे लिखा भी रहेगा आपको। और इसका जो प्राइस है ये आप देख सकते हैं, एक प्राइस जो है वो आपका अट्ठाईस सौ का पड़ेगा और साथ में इसमें अठारह परसेंट का जीएसटी भी लगता है। तो तैंतीस सौ के आसपास में ये आपका डिवाइस अभी फ़िलहाल के डेट में मिल रहा है, आगे कम ज़्यादा भी हो सकता है। तो यही डेट है तीस छः दो हज़ार चौबीस से आपका जो की है पूरी तरीके से L0 वाले डिवाइस बंद हो जाएंगे और L1 वाले आरडी सर्विस उसके बाद आप यूज करना चालू कर दें। तो यही है कि आप बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन था कि कब से बंद होगा, तो मेन जो डेट है वो मैंने आपको दिखा दिया है। तो अभी आपके पास टाइम है, आप अभी भी अपना fingerprint device को चेंज कर लें और अपने काम को जारी रख सकते हैं। इससे पहले भी आपको पता होगा कि Morpho में E1 और E2 वाले जितने भी डिवाइस थे सभी को बंद कर दिया गया था और उसके बाद आपका E3 को यूज में लाया गया था। लेकिन अब जो कि है यहाँ पे L0 जो आरडी सर्विस वाले डिवाइस थे उनको बंद कर दिया गया है और ये जो कि है सभी कंपनियों के लिए है, Mantra, Morpho, स्टारटेक जितने भी fingerprint device हैं उन सब के लिए ये है। तो यही था वीडियो, उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि कब से आपको आपका जो डिवाइस है वो बंद होने वाला है और कब आपको बाय करना है। तो ये आपके ऊपर है। चलिए मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।